Hello students, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है द्रोन स्कूल में आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि नवोदर विद्याले के लिए हमारे कोर्सेस Udemy पर भी उपलब्ध हैं Discounter Price पर इन कोर्सेस को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिएगया लिंक पर क्लिक कीजिए साथी अगर आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिएगया कुपंस का इस्तिमाल करते हैं तो आप इन कोर्सेस पर 80% तक का डिस्काउंट गेन कर सकते हैं इसके अलावा हमारे pen drive तथा memory card courses मंगाने के लिए आप हमें 789-729-3790 या फिर 910-950-6253 पर pen drive course लिखकर whatsapp कर सकते हैं नवोदे विद्याले entrance exam के लिए हम important questions की series cover कर रहे हैं तो देखो आज के lecture का पहला सवाल ये रहाब के screen के सामने पढ़ो और समझो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या बताईए जिसे 4, 5 तथा 8 से विभाजित करने पर 3 शेस बचता हो find the smallest 3-digit number which when divided by 4, 5 and 8 yields remainder 3 देखो समझो आपसे क्या कहा गया है तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या बताना है कौन सी संख्या जिसे 4, 5 और 8 से डिवाइट करने पर 3 remainder बचता हो अब जब भी ऐसा प्रशन पूछे कि सबसे छोटी से छोटी संख्या बताईए तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आना चाहिए कि बताओ मुझे सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए कि हमें LCM निकालना है यानि की LERSON निकालना है clear है जब भी छोटी से छोटी संख्या पूछी जाती है हमसे तब LCM निकालते है जब बड़ी से बड़ी संख्या पूछी जाती है तो क्या निकालते है HCF यानि की मुज़ा निकालते हैं ये concept clear है? चलो क्या कहा गया है कि 4, 5 और 8 से विभाजित करने पर 3-6 बचता हो तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले तो 4, 5, and 8 का LCM निकाल लेंगे यानि की लगुत्तम समापवर्थ ठीक है? मैंने 2 से डिवाइट किया तो 2-2 जा 4 यहां पर 5 आया और 2-4 के 8 फिर 2 से मैंने डिवाइट किया 1-5 और 2 दिनी 4 फिर 2 से मैंने डिवाइट किया तो 1-5 और ये 1 हो गया फिर मैंने 5 से डिवाइट किया बच्चों तो 1-1 और 1 हो गया तो LCM हमारा कितना है? बताओ यहां से यह 2 गुड़े 2 गुड़े 2 गुड़े 5 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 5 5 दूना 10 2 दूना 4 भामे 40 40 हमारा LCM आ गया अब देखो ध्यान देना 40 तो LCM आया लेकिन क्या यह संख्या 3 अंकों की है? नहीं है ना यह संख्या है 2 डिजिट की याने की 2 अंकों की हम से क्या पूछा गया है? हमें चाहिए 3 अंकों की छोटी से छोटी संख्या तो अब हम क्या करेंगे? 40 का multiple खोजेंगे 40 का गुणच खोजेंगे और गुणच के लिए हम क्या करते हैं? आपको पता है ना 40 में 1 का गुणच करेंगे चालिस ही आएगा, फिर दो का, असी आएगा, फिर तीन का, तब तक गुड़ा करते जाएंगे, जब तक कि हमें तीन अंक की संख्या न मिल जाए, चलो, चालिस गुड़े एक कितना हुआ, चालिस तीन अंक की नहीं है, चालिस गुड़े दो बताओ कितना हुआ, असी, ये भ भाजित होगी छोटी से छोटी तीन अंक की संख्या है इतनी बात क्लियर है अब देखो हमें भी भाजित नहीं करना है हमें किवल डिवाइड नहीं करना है हमें ऐसी संख्या find out करनी है जिसमें 4, 5 और 8 से भाग देने पर 3 जो है वह 6 बचता हो remainder बचता हो तो very simple हम क्या करेंग सा सवाल है ना clear है देखो मैं एक बार आपको test करके भी दिखा देता हूं जैसे 4 से ही मैं divide करता हूं 120 को मैं 4 से अगर divide करता हूं बच्चो तो 4 यहां 12 है यह 3 बचा यहां 0 आया तो 3 remainder बच रहे की नहीं इसी तरह से अगर आप 5 से भी इसको divide करोगे तब भी 36 बचेगा और 8 से भी divide करोगे तब भी 36 बचेगा तो हमारा option कौन सा है D option is the correct option ठीक है आसान सा सवाल था LCM निकालना था आपको और 3 जोड देना था चलो बहुत अच्छे अगला सवाल करते हैं मेरे साथ साथ आप भी करते रहना और अपने जबाब comment box में लिखते रहना अगर आपको 9 दे विद्याले के लिए sample paper की आवशकता है तो आप में 789-729-3790 पर whatsapp करके practice के लिए model papers भी मंगवा सकते हैं आगे चलते हैं अगला सवाल देखो पांच परसें साधारन ब्याच की दर से कितने वर्ष में कोई धन अपने का दुगुना हो जाएगा in how many years will the money double of itself at the rate of 5% simple interest देखो ऐसे सवाल को कैसे करते हैं न यहाँ पे हमें मूलधन नहीं दिया हुआ है अब जानते हो बच्चों ब्याच का formula क्या होता है साधारन ब्याच का formula क्या होता है बताओ मुझे मैंने बताया था आपको पिछले video lectures में साधारन ब्याच का formula होता है PRT upon 100 P मतलब principle यानि की मूलधन R मतलब rate यानि की दर T मतलब time यानि की sum है PRT upon 100 यही simple सा formula है साधारन ब्याच का अब हमें क्या-क्या दिया हुआ है सबसे पहले तो यह देखो हमें दिया हुआ है कि कोई धन अपने का दुगुना हो जाएगा यानि ये क्या है? ये मिश्र धन है कि कोई धन मालो हमने 100 रुपे जमा करा है और वही money वही धन जो है वो 200 रुपे हो गया तो ये मिश्र धन दिया हुआ है और साथी साथ हमें rate पता है हमें मूल धन भी नहीं पता है और time ही हमसे पूछा गया है कि कितने वर्षों में ये दुगुना हो जाएगा तो ऐसे question को करने के लिए आप सबसे पहला काम क्या करना आप क्या करना कि उस धन को सौ अरुपए माल लेना आप माल लेना कि माना कि मूल धन यानि कि principle जो था वो था सौ अरुपए अब देखो इससे फायदा क्या होगा मैं बताता हूँ परिंसिपल आप माल लेना की सौ अरुपए है अब हमसे क्या कह रहा है कि वो धन अपने का दुगुना हो जाएगा यानि अगर मैं ब्याज को भी जोड लू पांच परशन जो साधारण ब्याज मिल रहा है मुझे उसको भी मैं जोड लू तो ये धन हो जाएगा 200 रुपए क्योंकि 100 रुपए से बढ़कर 200 हो गया यानि कि दुगुना हो गया आई बस समझ में ये बढ़ा कितना पहले 100 रुपए था मैंने बच्चो इसमें 100 और जोड दिये तो ये 200 हो गया यानि 100 रुपए हमारा मूल धन था और 100 मैंने इसमें ब्याज जोड दिया क्या किया मैंने 100 इसमें ब्याज जोड़ दिया साधारन ब्याज यानि कि simple interest हमने जोड़ दिया तो ये धन हो गया 200 रुपए अब यहां से देखो clear clear आपको बात पता चल दिये बच्चों बात आपके सामने आ गई कि 100 रुपया हमारा ब्याज है है ना 100 रुपया मूल धनता तो 100 रुपया ब्याज भी है हमारा अब सीधे से इस formula में आप रख दोगे और आपका answer निकल किया जाएगा देखो कैसे साधारन ब्याज यानि कि 100 रुपय हमारा है principle principle हमने कितना मान रख़ा था 100 रुपय मान रख़ा था देखो यहां से यहां से ध्यान दो इसलिए मैंने कहा कि अगर आप 100 मान लोगे तो सवाल बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए principle हमने 100 मान रख़ा था rate देखो यहां से हमें दिया हुआ है 5% साधारन ब्याज तो rate हमें दिया हुआ है तो 100 गुड़े 5 time ही तो हमें निकालना है तो into t कर दो into t upon 100 अब देखो इस वाले equation में क्या ऐसी चीज़ जो हमें नहीं पता है t यानि कि time ही एक ऐसी चीज़ है जो हमें नहीं पता है और यही हमें निकालना भी है तो हो गया नहीं equation बहुत ही आसान 100 से 100 कट गया बच्चा और यह 5 इधर जाएगा तो भाग हो जाएगा यानि कि 100 upon 5 is equal to t 100 upon 5 means यह हो गया 20 is equal to t यानि कि time हमारा निकाल के आगया 20 20 साल यही हमारा correct answer है कौन सा option है d option is the correct one यानि 5% साधारण ब्याज की दर से कोई भी धन अपने का दुगना हो जागा कितने सालों में 20 सालों में concept clear है कैसे हमने सवाल को लगाया सबसे पहले है तो हमने यह मान लिया कि भई मूल धन 100 है मूल धन 100 हमने माना उसके बाद हमने ब्याज निकाल लिया कि ब्याज कितना आ रहा इस पे क्योंकि धन दुगना हो रहा था तो 100 में हमने 100 जोड़े तो 200 आया तो जो हमने 100 जोड़ा उसी को हमने माना भी ब्याज है यह आई बात समझ में ना चलो बहुत बढ़ियां अगला सवाल करते हैं यह देखो अगला सवाल यदि 38 मीटर उचाई वाले एक चिकने व्रिक्ष पर एक बंदर एक मिनट में 8 मीटर ऊपर चढ़ता है तूसरे मिनट में 2 मीटर नीचे फिसल जाता है तो व्रिक्ष के ऊपरे सिरे तक चढ़ने में बंदर को कितना समय लगेगा देखो question मैं समझाता हूँ आपको एक पेड है यह पेड है आपका जो बहुत चिकनाई वाला पेड है मतलब यह पेड बहुत फिसलता है ठीक है एक बंदर तुम्हारे जैसे है एक बंदर एक बंदर है ठीक है जो इस पेड चढ़ता है देखो यह एक बंदर है जो इस पेड चढ़ता है इस पेड पे अब होता क्या है कि यह पेड बहुत फिसलता है क्योंकि चिकना विरिक्ष है तो बंदर पहले मिनट में आठ मीटर बच्चों उपर चढ़ता है यानि एक मिनट में ये तो 8 मीटर उपर चढ़ गया लेकिन अब क्या होता है अगले ही मिनट में वो 2 मीटर नीचे फिसल जाता है यानि अगर ये 8 मीटर बच्चों उपर चढ़ा पहले मिनट में तो ये दूसरे मिनट में क्या होगा मुझे बताओ 2 मीटर ये नीचे फिसल गया तो एक बात बताओ पहले मिनट में 8 मीटर उपर चढ़ा दूसरे मिनट में 2 मीटर नीचे फिसल गया तो कुल मिलाके 2 मिनट में कितना मीटर उपर चढ़ा बताओ मुझे 2 मिनट में ये 6 मीटर उपर चढ़ा क्योंकि 8 मीटर चढ़ता है 2 मीटर नीची आ जाता है 8 में से हमने 2 घटा दिये 6 मीटर बचा ठीक है यानि कि 2 मिनट में वो 6 मीटर चढ़ता है अब हर 2-2 मिनट में 6-6 मीटर उपर चढ़ेगा सोचो जारा हर 2-2 मिनट में 6-6 मीटर उपर चढ़ेगा तो अगले दो मिनट में फिर 6 मिटर और अगले दो मिनट में 6 मिटर और अगले दो मिनट में 6 मिटर और तो ऐसे 6 6 कितनी बार हम जोड़ा है कि 28 के करीब आजाएए देखो 38 मीटर टोटल लंबाई है इस पेड़ की टोटल लंबाई है जो उचाई ये है 38 मीटर और ये हर दो-दो मिनट में 6-6 मीटर चढ़ता है तो जोड़ो जला पहला दो मिनट 6 मीटर दूसरे दो मिनट में 6 मीटर तीसरे दो मिनट में 6 मीटर चौथे में भी 6 मीटर और पांच में में भी 6 मीटर अब देखो बच्चों यहां से ये 6 मीटर चढ़ने में कितना टाइम लगा 2 मिनट इसमें भी कितना टाइम लगा 2 मिनट इसमें भी 2 मिनट इसमें भी 2 मिनट और इसमें भी 2 मिनट और कुल कितना अभी तक चढ़ गया बताओ तो मुझे एक, दो, तीन, चार, पांच पांच बार हमने 6 लिखा है यानि कुल मिला कि अभी तक 30 मीटर बंदर जो है वो चढ़ गया है और टाइम कितना लगा दो, दो, चार, दो, चार, दो, आर, दो, दस या टाइम लगा बच्चों दस मिनट यानि कि 10 मिनट में देखो बंदर 30 मीटर उपर चढ़ गया है अब ध्यान देना ये सबसे important concept है इस question का अब देखो लंबाई कितनी है, विरिक्ष की उचाई कितनी है 38 मीटर ठीक है एक मिनट में वो 8 मीटर चढ़ता है दूसरे मिनट में 2 मीटर नीचे फिसल जाता है तो ध्यान रखना 30 मीटर जो है, वो चढ़ चुका है बंदर 30 मीटर उपर चढ़ चुका है अब अगले मिनट में जैसे ही वो जंप लेगा जैसे ही खुदेगा वो 8 मीटर उपर जाएगा clear है yes or no जैसे ही वो खुदेगा वो 8 मीटर उपर जाएगा अब बच्चो 8 मीटर उपर चला गया तो 30 मीटर चढ़ चुका था प्लस 8 कितना हुआ 38 मीटर 30 प्लस 8 38 मीटर और जब 38 मीटर वो चढ़ गया तो वो अब फिसलेगा कहाँ वो तो वो उपर चढ़ गया न तो वो अब नहीं फिसलेगा तो अगला एक मिनट अगर मैं और जोड देता हूँ यानि 10 मिनट में वो 30 मीटर तो चढ़ी चुका था अगला एक मिनट और जोड दूँ प्लस 1 मिनट तो ये 11 मिनट में 24 मीटर चढ़ेगा या नहीं बत या 109 बता मुझे चढ़ेगा न बहुत बढ़िया दिखो यानि कि A option ही correct option है हमारा अगर आपको कोई doubt है तो comment section में पूछना मत भूलना और हाँ इस वीडियो को अपने उन सारे दोस्तों के साथ शेयर करना जो नवदे विद्याले की तयारी कर रहे हैं साथ ही ऐसे ही quality content रोज पाने के लिए इस चैनल को subscribe करके बेल आइकन भी जरूर दबा लेना बाकि हमारे pen drive और memory card courses तो available है ही आप उन्हें Udemy पर भी ले सकते हैं अगर आपको नवदे विद्याले की तयारी करनी है तो चलो आप से मिलते हैं अगले लेक्चर में कुछ नए सावानों के साथ तब तक के लिए अलविदा धन्यवाद